अगर आपके टीवी या फिर प्रोजेक्टर के अंदर आवाज नहीं आ रही है वो भी तब जब आप फारेस्टिक लगाते हैं तो आप सेटिंग्स के अंदर थोड़े से चेंजेस करके इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं जैसे हो सकता है कि फारेस्टिक लगाने के बाद Amazon Prime के अंदर आवाज आ रही है बट Hotstar के अंदर आवाज नहीं आ रही है या फिर हो सकता है कि YouTube के अंदर आवाज आ रहा हो लेकिन Prime के अंदर आवाज नहीं आ रही हो मतलब कि किसी एक Certain ODT एप के अंदर आवाज नहीं आ रही ह लेकिन बाकी सारे पे आवाज आ रही है तो आपको यहाँ पे right side में settings के अंदर जाना है हो सकता है कि आपके fire stick का interface ऐसा नहीं हो समय के साथ यह change होता रहता है तो आपको बस fire stick के settings को यहाँ पे ढोडना है वहाँ पे click करना है और इसके अंदर आपको दिखेगा display and audio इस पे click करने के बाद आपको दिखेगा audio और फिर audio पे click करने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा dolby digital output इस पे आप click कर लें और जो by default selected होगा वो या तो यहाँ पे होगा dolby digital plus automatic या फिर होगा dolby digital plus over HDMI HDMI या फिर होगा Dolby Digital over HDMI. अगर आवाज आपके TV या फिर प्रोजेक्टर के अंदर नहीं आ रही है तो आप यहां से Dolby Digital Plus को off कर दें. तो जो आवाज नहीं आने वाल ये problem थी किसी एक certain OTT platform पे वो यहां से fix हो जाएगी. आप यह fix करें, अपने दोस्तों को भी यह वीडियो शेर करके उनकी help करें और इस channel को subscribe करने and I hope this video was helpful for you.